मध्य प्रदेश, युवा, कॉंग्रेस, अध्यक्ष और काला पीपल से कॉंग्रेस विधायत कुनाल चौधरी ने शिवराज सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि छोटे और मध्यम वर्क के दुकानदारों को कोई छूट नहीं दी जा रही है ये सरकार सिर्फ शराब माफियाओं पर महरवान हैं और माफियाओं के सामें सरकार जुग गई है मध्य प्रदेश में शिवराज सरकार द्वाराज शराब में छूट देने को लेकर युवा कॉंग्रेस अध्यक्ष और विधायत कुराल चौधरी ने शिवराज सरकार पर जम कर हमला बोला कुराल ने आरोप लगाया कि पूरा देश और प्रदेश कोरोना महमारी के संकर से जूज रहा है और ऐसे समय में भी मध्य प्रदेश की सरकार सिर्फ और सिर्फ माफियाओं को पना देने का काम कर रही है कुराल चौधरी ने कहा जब छोटे और मध्यम वर्क के दुकानदारों को सरकार द्वारा कोई भी छूट नहीं दी जा रही है तो सरकार शराब माफियाओं पर इतना महरबान क्यों हो रही है कुराल ने कहा सरकार को आम जनता की कोई परवा नहीं है वे सिर्फ माफियाओं को फाइदा पहुचा रही है पूर्व सीम कमनलाद ने जिस माफिया राज को खत्म किया था शिवराद सरकार उसी को पना दे रही है प्रदेश को माफिया के हाथ में सौपा जा रहा है मदपदेश सरकार एक बार फिर शराब माफियाओं की किरफ्त में लगाता जितने दिनों से आम जनता परेशान है जनता के लिए कोई राहत नहीं पर लगाता शराब माफियाओं के आगी भुटने टेकने का काम सरकार करनी जिन छोटे दुकानों मध्यम व्यापारियों की मेरा अग्रेय सरकार से आज समय आपात काल का है हर साल शराब माफिया शराब के माध्यम से कई गुना पईसा कमाने हैं अगर एक साल जनता के लिए वह पईसा कमाना छोड़ देंगे और जनता के लिए लग जाएगा तो कोई गलत बात नहीं है फिर आपने कलेको निर्णे लिया है कि सारे नियमों को जो हम लोगों ने लॉकडाउन के अंदर पालन करने चाहिए थे उनमें पूरी तरह छूड़ दे दिये क्या जंता की जान से खेलने की बरवा है आपको की नहीं है इस पस रूप से माफियाओं के आगे डरे नहीं पर इस मद्रप्रदेश की जंता क की आवाज रखें ऐसा समझ प्रतीत होता है कि सरकार माफिया चला रहे हैं और माफिया जो जाहते हैं उस तरह के नहीं सरकार से करा रहे हैं देख रहे हैं दखल न्यूज